Hello and welcome to study twenty four H R. तो स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे CURRENT AFFAIRS के सेशन में। आ, तो आज के इस CURRENT AFFAIRS के सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं तेरह से बीस फरवरी तक का CURRENT AFFAIRS। आ, तो जितनी भी अंतर्राष्ट्रीय जगत, राष्ट्रीय जगत और खेल जगत से जुड़ी जो खबरें हैं, है ना, जो एग्जाम में पूछी जाती हैं एसएससी के, रेलवे वगैरह की, तो इन सबको हम लोग इन डेप्थ डिस्कस करने वाले हैं ना, पूरी जानकारी के साथ में। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देर किए हुए। ठीक है, तो इंडिया अपना जो आर्मी है वो एक कंट्री से विड्रॉल करने वाली है, ठीक है, और उनको रिप्लेस करने वाली है अपने मिलिट्री पर्सनल के साथ में। तो कौन सा कंट्री है जहाँ पर इंडियन आर्मी अपने जो मिलिट्री है, मिलिट्री को मिलिट्री को रिप्लेस करने वाली है टेक्निकल स्टाफ के साथ में, तो वो कंट्री है आपका मालदीव। ठीक है, मालदीव। ठीक है, मालदीव के साथ में हुआ क्या कि भाई मालदीव में अभी हाल ही में हुए थे इलेक्शन। ठीक है, तो इलेक्शंस के ना हर कंट्री में अपने अपने मुद्दे होते हैं, जैसे हमारे यहाँ भी अभी लोकसभा के इलेक्शन आ रहे हैं। ठीक है, तो कंट्री जो जितनी भी हमारी पार्टीज हैं वो अपनी अपनी तैयारियाँ करेंगी। बीजेपी कांग्रेस पर आरोप लगाएगी, कांग्रेस बीजेपी पे आरोप लगाएगी, कांग्रेस और बीजेपी मिलके आम आदमी पार्टी पे आरोप लगाएगी, आम आदमी पार्टी दोनों पे आरोप लगाएगी। ठीक है, अब इसके साथ ही बीजेपी कहेगी भाई हम पावर में आएँगे तो ये कर देंगे, कांग्रेस कहेगी कि हम पावर में आएँगे तो ये कर देंगे, आम आदमी पार्टी आएगी तो कहेंगे हम ये कर देंगे। तो सबके अपने अपने एजेंडाज होते हैं। ऐसे ही जब मालदीव में इलेक्शन हुआ तो यहाँ भी दो एजेंडाज थे मेनली। ठीक है, दो एजेंडाज थे, एक तो प्रो इंडिया, प्रो इंडिया और दूसरा anti India. Pro India agenda वाली पार्टी जो थी वो कह रही थी कि भाई अगर हम पावर में आए तो हम इंडिया के साथ अच्छे संबंध बनाएँगे। ठीक है, इंडिया के साथ खूब सारा ट्रेड करेंगे, इंडिया से खूब सारा लोन लेंगे और अपने कंट्री का क्या करेंगे, विकास करेंगे। ठीक है, वहीं दूसरी जो पार्टी थी वो एंटी इंडिया पार्टी थी, कह रही थी कि अगर हम पावर में आए तो जो इंडियन, जो इंडिया गवर्नमेंट है, है ना, उसके साथ हम रिश्ते अपने क्या करेंगे, कम करेंगे, चाइना के साथ रिश्तों को बढ़ावा देंगे। ठीक है, इसके अलावा एक प्रॉमिस और किया गया एंटी इंडिया पार्टीज के द्वारा कि भाई अगर हम आएँगे तो जो इंडिया की जो आर्मी है ना वो मालदीव में रहती है उसको बाहर निकाल देंगे। और इन्होंने एक कैंपेन चलाया, एक कैंपेन चलाया जिसका नाम था hashtag India out, hashtag India out, ये कैंपेन चलाया। ठीक है, अब जब इलेक्शन हुए तो ये एंटी इंडिया वाली पार्टी जो है जीत गई इलेक्शन में, है ना, जिन्होंने इंडिया आउट का नारा दिया था। अब इनके ऊपर प्रेशर बना कि भाई तुम्हें जिता दिया है, अब इंडियन आर्मी को बाहर निकालो। तो इन्होंने इंडियन गवर्नमेंट को बोला कि भाई साहब हमें आपकी आर्मी नहीं चाहिए, आप अपनी आर्मी को यहाँ से ले जाओ। ठीक है, तो इन, इंडिया की गवर्नमेंट ने कहा कि भाई देखो ऐसा तो नहीं हो सकता, हमने आपको अपने मिलिट्री अपरेटस दिए हैं, अपने बहुत सारे आपको बहुत सारी चीज़ें दी हैं, हेलीकॉप्टर वगैरह दिए हैं, तो इनके रख रखाव के लिए हमें तो कोई तो चाहिए, ठीक है। अदरवाइज क्या पता कल को चाइना आए और चाइना इन्हें खोल के देखे, रिवर्स इंजीनियरिंग करके दूसरा बना ले, ठीक है, तो हम तो नहीं छोड़ेंगे। तो फिर मालदीव की गवर्नमेंट ने कहा ठीक है मिलिट्री को ले जाओ, किसी और को छोड़ दो। तो इंडिया की गवर्नमेंट ने कहा कि ठीक है हम अपनी आर्मी को बुला ले रहे हैं और अपने टेक्निकल स्टाफ को यहाँ छोड़ दे रहे हैं, ठीक है। तो मालदीव वो स्टेट है, मालदीव वो कंट्री है जिसके साथ में इंडिया ने, है ना, कहा है कि भाई हम अपनी जो मिलिट्री है उसको रिप्लेस कर देंगे टेक्निकल स्टाफ के साथ में, ठीक है। चलिए किल्लिंग स्टेशन, किल्लिंग स्टेशन, ठीक है, किल्लिंग स्टेशन अंटार्कटिक में ये स्टेशन खोला गया है साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन के लिए, है ना। हमारे, हमने भी, इंडिया ने भी खोले हैं, वो दक्षिण गंगोत्री है, मैत्री है, बहुत सारे, मतलब तीन हमारे अभी वहाँ पे जो साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन स्टेशन है वो वहाँ पे भी हमने खोले हैं अंटार्कटिका में, है ना। तो इसी तरह किल्लिंग रेलवे ने जो किल, किल्लिंग जो साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन स्टेशन है वो एक कंट्री ने खोला है, उस कंट्री का नाम क्या है, चाइना, ठीक है। तो एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है हाल ही में किस कंट्री ने, है ना, अब अंटार्कटिका में किल्लिंग नाम का साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन स्टेशन खोला है, तो आपका आंसर होगा चाइना, ठीक है। या फिर आपसे ये पूछा जा सकता है कि हाल ही में चाइना ने, है ना, जिस अंटार्कटिक इन्वेस्टिगेशन, साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन स्टेशन का इनॉग्रेशन किया है या शुरुआत की है, उस स्टेशन का नाम क्या है, तो आंसर होगा किल्लिंग स्टेशन, ठीक है। चलिए, अभी हाल ही में एक कंट्री, एक कंट्री ने डिक्लेयर कर दी नेशनल इमरजेंसी, ठीक है। नेशनल इमरजेंसी क्यों डिक्लेयर कर दी, क्योंकि यहाँ पर समुद्र में एक जहाज आ रहा था जिसमें बहुत सारा ऑयल भरा हुआ था और वो जो जहाज था वो समुद्र में क्या हो गया, पलट गया और पूरे समुद्र में क्या हो गया, है ना, ऑयल फैल गया। तो ऑफशोर ऑयल स्पिल की वजह से, ठीक है, इस नेशनल इमरजेंसी को डिक्लेयर किया गया है। तो किस कंट्री ने नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर की है आफ्टर ऑफशोर ऑयल स्पिल, तो ये कंट्री है ट्रिनिडाड एंड टोबैगो, ठीक है। कहाँ पे है, कैरिबियन कंट्री है, एक कैरिबियन कंट्री है, है ना, जिसने अभी हाल ही में ऑफशोर ऑयल स्पिल, है ना, के ऊपर नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी है, ठीक है। चलिए, dream of the desert, dream of the desert, ये क्या है dream of the desert, dream of the desert क्या है, एक लग्जरी ट्रेन है, Dream of the desert एक लग्जरी ट्रेन है जिसको अभी हाल ही में किसने शुरू किया है? सऊदी अरबिया ने, सऊदी अरबिया ने। और ये सऊदी अरबिया की पहली, है ना, अरबिया की पहली लग्जरी ट्रेन है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम पर्सपेक्टिव से तो पूछा जा सकता है, ड्रीम ऑफ द डेजर्ट, है ना, जो कि एक लग्जरी ट्रेन है, है ना, हाल ही में किस देश में शुरू हुई है? तो सऊदी अरबिया, ठीक है। या पूछ, पूछ सकता है कि सऊदी अरबिया की पहली लग्जरी ट्रेन कौन सी है, तो उसका नाम होगा ड्रीम ऑफ द डेजर्ट, ठीक है। चलो, और ये इसके साथ सऊदी अरब, सिर्फ सऊदी अरबिया की लग्जरी ट्रेन नहीं है, ये मिडिल ईस्ट की भी पहली लग्जरी ट्रेन होगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अभी हाल ही में अ, अगर इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से बात करें तो दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी यूएस की है, दूसरे नंबर पे चाइना है, तीसरे नंबर पे जापान, ठीक है। अभी जापान को क्या कर दिया गया है? रिप्लेस कर दिया गया है। एक कंट्री है उसने जापान को रिप्लेस कर दिया, वो तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी बन गया है। तो वो कौन सा कंट्री है? ठीक है, तो वो कंट्री है आपका जर्मनी, ठीक है। जर्मनी बन गया है तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी दुनिया की जापान को ओवरटेक करने के बाद। तो एग्जाम में आपसे पूछा, पूछा जा सकता है अभी हाल ही में, है ना, कौन सा, कौन सा देश दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बना है, तो आपका आंसर होगा जर्मनी। या फिर आपसे ऐसे पूछा जा सकता है हाल ही में कौन सा देश है, है ना, जो बना है जिसने जापान को as a third largest economy replace किया है, तो आपका आंसर होगा, है ना, जर्मनी। तो, अ, एक्चुअली हुआ क्या, ये इतना तेजी से ये शिफ्ट क्यों हुआ है कि एकदम से जर्मनी ने क्यों ओवरटेक कर दिया, है ना, जर्मनी जो चौथे नंबर पे था उसने कैसे एकदम से जापान को ओवरटेक कर दिया। एक्चुअली जापान, अ, की अगर हम बात करें तो जापान में एक समस्या आ रही है, एजिंग प्रॉब्लम कहा जा रहा है उसको, एजिंग प्रॉब्लम, बुढ़ापे की समस्या। बुढ़ापे की समस्या क्या है? बुढ़ापे की समस्या कि भाई जापान में ना जो बच्चों की जो फर्टिलिटी रेट है वो बहुत धीमी है, यानी कि बहुत कम बच्चे पैदा हो रहे हैं जापान में, ठीक है। जापान में बच्चे बहुत कम पैदा हो रहे हैं, तो इसकी वजह से क्या हो रहा है कि जापान के पास जो, अ, कंपनीज हैं, जो फैक्ट्रियां हैं, उसमें लेबर की बहुत ज़्यादा कमी हो गई है, ठीक है। लेबर की बहुत ज़्यादा कमी हो गई है, तो लेबर की कमी की वजह से क्या हो गया है, प्रोडक्शन कम हो गया है, प्रोडक्शन क्या हो गया है, कम हो गया है। और इस प्रोडक्शन की वजह, जब प्रोडक्शन कम हो गया है तो फिर क्या हो गई है, इनकम कम हो गई है। और जब इनकम कम होगी तो जीडीपी कहाँ जाएगी, जीडीपी नीचे ही तो जाएगी। तो यही प्रॉब्लम हुई है सेम जापान के साथ, है ना। बच्चों की संख्या कम होने की वजह से लेबर की संख्या कम हुई, लेबर की संख्या कम होने से प्रोडक्शन की संख्या कम हुई, और प्रोडक्शन की, अ, की क्वांटिटी कम होने से इनकम कम हो गई, इनकम कम होने से जीडीपी जो हो गई डाउन हो गई। और यही रीजन हुआ है रहा है जिसकी वजह से, है ना, जर्मनी को ओवरटेक, जर्मनी ने ओवरटेक कर दिया है जापान को as the third largest economy, ठीक है। आया समझ में? चलिए नेक्स्ट, इंडोनेशिया।
इंडोनेशिया, इंडोनेशिया, इंडोनेशिया में अभी हाल ही में हुए इलेक्शन, किसके लिए, यहाँ पे कैसा, कैसी सरकार है, प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, तो प्रेसिडेंट ही यहाँ पे सब कुछ होता है, तो प्रेसिडेंट के लिए इलेक्शन हुए, ठीक है। तो एक नया पर्सन जो है अभी हाल ही में प्रेसिडेंट बना है इंडोनेशिया का, तो क्या नाम है इनका, इनका नाम है प्राबोवो सुबियांतो, प्रा प्रबोवो सुबियांतो, प्रबोवो सुबियांतो, ठीक है। तो ये इंडोनेशिया के नए प्रेसिडेंट बने हैं, इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, याद रखेंगे प्रबोवो सुबियांतो, ठीक है। ये पहले, इससे पहले राष्ट्रपति बनने से पहले ये स्पेशल फोर्स के कमांडर भी रह चुके हैं, डिफेंस मिनिस्टर भी रह चुके हैं, तो अब ये इंडोनेशिया के नेक्स्ट प्रेसिडेंट बन गए हैं, ठीक है। और पहले ही राउंड में इलेक्शन जीत गए थे ये, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, सेम सेक्स मैरिज, हम लोगों ने पिछले सेशन में भी डिस्कस किया था ये सेम सेक्स मैरिज क्या होती है, और बहुत चर्चा चल रही है इस पर, पूरी दुनिया इसके बारे में बात कर रही है, है ना। और क्या बात कर रही है पूरी दुनिया इसके बारे में, पूरी दुनिया बात कर रही है कि भाई दो धड़ों में बटी हुई है कि भाई सेम सेक्स मैरिज गलत है। पहला ओपिनियन ये है कि सेम सेक्स मैरिज क्या है, गलत है, और सेम सेक्स मैरिज क्या होता है, एक अनैतिक काम है, इमोरल काम है, इसको रोकना चाहिए जितना जल्दी से जल्दी हो रोक, रोका जाए, ठीक है। इसके अलावा फिर आ, दूसरा जो पक्ष है वो कह रहा है नहीं सेम सेक्स मैरिज को हम कौन होते हैं रोकने वाले, सेम सेक्स मैरिज भाई दो लोग शादी करने जा रहे हैं, ठीक है, हम क्यों बताएंगे कि कौन किससे शादी करे, ठीक है। अगर कोई लड़का लड़के से शादी करना चाहता है करने दो, उसकी चॉइस है। कोई लड़की लड़की से शादी करना चाहती है तो उसको करने दो, वो उसकी चॉइस है, ठीक है। तो इसको बारे में दो ओपिनियन निकल के आ रहे हैं। तो जो जिनको सेम सेक्स मैरिज से जो नापसंद है या सेम सेक्स मैरिज के विरोधी हैं, वो क्या कर रहे हैं, अपने देश में ऐसी सरकारों, ऐसे लोगों को चुन रहे हैं जो सेम सेक्स मैरिज को बैन कर रहे हैं, और जो सेम सेक्स मैरिज को सपोर्ट करते हैं वो अपने यहाँ पे सरकारों को चुन रहे हैं, ऐसी सरकारों को चुन रहे हैं जो सेम सेक्स मैरिज को लीगलाइज कर रही है। तो अभी हाल ही में एक देश है, वहाँ पे इलेक्शन हुए। इलेक्शन में जैसे अभी हमने मालदीव में डिस्कस किया था कि दो मुद्दे थे, यहाँ भी दो मुद्दे थे। एक तो था कि भाई सेम सेक्स मैरिज के सपोर्ट में, ठीक है, ये कह रहे थे कि भाई हम आएंगे तो हम सेम सेक्स मैरिज को क्या कर देंगे, लीगलाइज कर देंगे, ठीक है, सेम राइट दे देंगे जैसे कि हस्बैंड वाइफ को मिलते हैं वैसे राइट्स यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। दूसरा था कि भाई सेम सेक्स मैरिज के अपोजिट, है ना, कि भाई आ, कह रहे थे कि भाई दूसरा जो पार्टी थी वो कह रही थी कि अगर हम पावर में आए ना सेम सेक्स मैरिज को बैन कर देंगे, बिल्कुल इवन सेम सेक्स वालों को ही बैन कर देंगे, ठीक है।
तो क्या हुआ, देश में इलेक्शन हुए और ये पार्टी जीत गई जो सेम सेक्स मैरिज को सपोर्ट करती थी। इसने ये बोला था कि हम आए तो पावर में तो सेम सेक्स मैरिज को क्या कर देंगे, लीगलाइज कर देंगे। तो जब जीत गए तो वहाँ लोगों ने कहा कि भाई जीत गए हो अब तो लॉ बनाओ। तो वहाँ की सरकार ने क्या करा, एक लॉ बनाया और लीगलाइज कर दिया सेम सेक्स मैरिज को। तो कौन सा देश है जिसने अभी हाल ही में सेम सेक्स मैरिज को लीगलाइज किया है, ठीक है, और ये कि यूरोपियन कंट्री है, क्या नाम है इसका, ठीक है, तो ये है ग्रीस, ठीक है, ग्रीस एक यूरोपियन कंट्री है, एक यूरोपियन कंट्री है जिसने अपने देश में भी हाल ही में सेम सेक्स मैरिज को क्या कर दिया, लीगलाइज कर दिया है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखेंगे, है ना। सोमेनसाई फेस्टिवल, नेक्स्ट सोमेनसाई फेस्टिवल। ये सोमेनसाई फेस्टिवल क्या है, आ, बहुत चर्चा में बहुत बात करी जा रही है। सोमेनसाई फेस्टिवल एक्चुअली में कहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है, है ना, क्यों सेलिब्रेट किया जाता है, कैसे सेलिब्रेट किया जाता है। एक तरह का ये मस्कुलर फेस्टिवल है, मस्कुलर फेस्टिवल है सोमेसाई फेस्टिवल एक मस्कुलर फेस्टिवल है, है ना। बहुत सारे लोग गैदर होते हैं और एक मसल फाइट होती है इनके बीच में, है ना, तरह तरह के मस्कुलर गेम्स खेले जाते हैं, हाँ, वो इस फेस्टिवल में होता है। तो अभी हाल ही में इस गेम को क्या कर दिया गया, बैन कर दिया गया, ठीक है, बैन कर दिया गया। क्यों बैन कर दिया गया कि जो देश है ना उसमें जो यंग लोग हैं, यंग पीपल हैं, उनकी संख्या बहुत धीरे धीरे क्या हो गई थी, कम हो गई थी धीरे धीरे। तो उन्होंने बोला कि भाई ठीक है, कम हो गई है संख्या अगर इन लोगों की, आ, तो इसको बैन कर देते हैं, क्योंकि ट्रेडिशन के नाम पे बुजुर्ग लोग थे वो इस फेस्टिवल में जाते थे और उनकी जान को खतरा होता था, है ना, कई सारे लोगों की डेथ हो जाती थी हार्ट अटैक से, भीड़ के कारण। तो इस वजह से इस फेस्टिवल को बंद करने का निर्णय लिया गया। दुनिया के one of the oldest festivals में से ये आता है, ठीक है, हजार साल पुराना, एक हजार साल पुराना है, one year old, one thousand year old. तो अभी हाल ही में किस कंट्री ने इसको बैन कर दिया है, किस कंट्री में मनाया जाता है, तो ये है जापान, ठीक है। जापान ने सोमेनसाई फेस्टिवल को क्या कर दिया है, बैन कर दिया अपने यहाँ पे। बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, इसको भी याद रखेंगे, ठीक है। भारत मार्ट, भारत मार्ट, ठीक है। आ, क्या हुआ, भारत मार्ट एक प्लान बनाया हमारी इंडियन गवर्नमेंट ने कि भाई ऐसा करते हैं आ, कि आ, हमें एक्सपोर्ट के लिए लोगों की तरफ नहीं देखना चाहिए, है ना, कि भाई लोग आएंगे हमारे यहाँ एक्सपोर्ट करेंगे, ठीक है, सिर्फ इस पर ही डिपेंड नहीं करना चाहिए। हम के, हमने ऐसा करते हैं कि हम देशों में जाते हैं अपना सामान लेके, ठीक है। कैसे जाएंगे सामान लेके, कि अपना सामान एक किसी पर्टिकुलर कंट्री में जाएंगे और वहाँ पे एक, है ना, एक मॉल टाइप सा बनाएंगे, ठीक है। उस मॉल में क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ इंडियन प्रोडक्ट बिकेंगे, सिर्फ और सिर्फ इंडियन प्रोडक्ट बिकेंगे, ठीक है। तो इस कॉन्सेप्ट को लिया गया, धीरे धीरे ये दुन-, देश, दुनिया के बहुत सारे देशों में आपको भारत मार्ट देखने को मिलेंगे, है ना। भारत मार्ट एक ऐसी जगह होगी किसी फॉरेन कंट्री में जहाँ सिर्फ इंडियन प्रोडक्ट बिका करेंगे, ठीक है। तो अभी हाल ही में, अ, एक भारत मार्ट का इनॉग्रेशन किया गया जो कि बहुत बड़ा है अपने आप में, एक लाख स्क्वायर मीटर में फैला हुआ है, ये एक लाख स्क्वायर मीटर में फैला हुआ है, ठीक है। तो किस कंट्री में, किस जगह पर इस भारत मार्ट को इनॉग्रेट किया गया था? हमारे प्राइम मिनिस्टर गए थे उस देश के बीच में, तभी इसको एक्सपोर्ट किया, किसी, तभी इसको, है ना, आ, क्या किया था, तभी इसको इनॉग्रेट किया था। तो वो जगह है दुबई, ठीक है। किस कंट्री में है? यूएई। तो अभी हाल ही में प्राइम मिनिस्टर मोदी ने यूएई दुबई में क्या किया है, भारत मार्ट का इनॉग्रेशन किया है। ये भी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, इसको भी याद रखेंगे। तो एग्जाम में पूछा जा सकता है कि अभी हाल ही में किस स्थान पर, किस जगह पर, है ना, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत मार्ट का इनॉग्रेशन किया, तो आपका आंसर क्या होगा, दुबई, ठीक है। या पूछ सकता है कि भाई अब अभी हाल ही में प्रधानमंत्री भारत, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा उद्घाटित भारत मार्ट जो कि दुबई में है, वो कितने एरिया में फैला हुआ है, तो एक लाख स्क्वायर मीटर के एरिया में ये फैला हुआ है, ठीक है। चलिए next, India's most welcoming region, India's most welcoming region in 2024, ठीक है। एक रिपोर्ट आई बुकिंग डॉट कॉम, एक कंपनी है, एक ट्रैवल कंपनी है बुकिंग डॉट कॉम, ठीक है। इसने अपनी रिपोर्ट पेश की, पब्लिश करी दुनिया के सामने, जिसमें इंडिया के जो टॉप, है ना, टूरिस्ट स्टेट थे ना, उनको दिखाया गया कि भाई कौन सा टॉप टूरिस्ट स्पेस, मतलब स्टेट है, है ना। तो इंडिया के जो टॉप टूरिस्ट स्टेट हैं उनको नाम दिया गया इंडिया मोस्ट वेलकमिंग रीजन, ठीक है। तो उस इंडिया के मोस्ट वेलकमिंग रीजन में, है ना, किस स्टेट का नाम टॉप पर है, तो ये स्टेट है हिमाचल प्रदेश, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश को, है ना, इंडिया का मोस्ट वेलकमिंग रीजन डिक्लेयर किया गया है, है ना, in the report publish by the booking dot com, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, आयरन लॉ एस की शुरुआत हुई है, लॉ एस की शुरुआत, लॉ एस की खोज हुई है। कहाँ पर अभी हाल ही में लॉ एस की खोज की गई है, ठीक है। तो लॉ एस की खोज अभी हाल ही में, है ना, भारत के राजस्थान में हुई है। राजस्थान का एक डिस्ट्रिक्ट है जिसका नाम है करौली, ठीक है, करौली डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, है ना। एग्जाम में पूछा जा सकता है, जा सकता है कि अभी हाल ही में, है ना, किस, अ, भारतीय राज्य में आयरन ओर की, आयरन ओर की खोज करी गई है? तो ये है, है ना, राजस्थान में, है ना। या पूछ सकता है राजस्थान में किस स्थान पर आयरन ओर की अभी खोज की गई है, तो होगा आपका करौली डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। Van Mitra scheme, next, Van Mitra scheme, Van Mitra scheme क्या है? अब वन मित्र स्कीम, अ, शुरू की गई है फॉरेस्ट कवर को बढ़ाने के लिए। देखो, देखो 1992 के बाद हमने टारगेट बनाया कि भारत का जो 33% लैंड है उस पर क्या होंगे, फॉरेस्ट होंगे। और हमने लगभग 14% से शुरू की थी और आज हमारे पूरे देश में 25% भाग पर क्या है, फॉरेस्ट पाए जाते हैं। 33% का लक्ष्य हमें पाना है और इसके लिए सारे स्टेट जी जान से मेहनत कर रहे हैं। तो अभी हाल ही में एक स्टेट ने अपने यहाँ पर फॉरेस्ट कवर को बढ़ाने के लिए वन मित्र स्कीम शुरू की है ना, जिसके तहत बहुत सारे वन मित्र अपॉइंट किए जाएंगे और जिनका काम क्या होगा, गवर्नमेंट के द्वारा जो पौधे लगाए जाएंगे उनकी देखभाल करना है, ठीक है, उनका इलाज करना है, है ना, उनकी टेक केयर करना है, ठीक है। तो कौन सा स्टेट है जिसने अभी हाल ही में ये वन मित्र स्कीम की शुरुआत करी है अपने यहाँ पे, है ना, फॉरेस्ट कवर को बढ़ाने के लिए? तो ये स्टेट है हरियाणा, हरियाणा, ठीक है, हरियाणा ने लॉन्च किया अभी हाल ही में वन मित्र स्कीम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, काजी नींबू, काजी नींबू, सिट्रस लॉइन लेमन, लेमन है ना, है ना, खट्टा नींबू, है ना। तो अभी हाल ही में एक स्टेट है जिसने, अ, काजी नींबू को अपना स्टेट फ्रूट डिक्लेयर कर दिया है, स्टेट फ्रूट डिक्लेयर कर दिया है, ठीक है। तो कौन सा स्टेट है ये? असम, ठीक है। तो असम ने ना, असम की जो गवर्नमेंट है उसने काजी नींबू को ऑफिशियली डिक्लेयर कर दिया है, है ना, अ, स्टेट फ्रूट। तो पूछ सकता है, अ, हाल ही में किस स्टेट ने काजी नींबू, है ना, या फिर सिट्रस लेमन को अपना स्टेट फ्रूट डिक्लेयर किया है, तो आप आंसर होगा असम, ठीक है। इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, याद रखेंगे। चलो, आदि महोत्सव, आदि महोत्सव क्या है? नेशनल ट्राइबल फेस्टिवल, ठीक है। नेशनल ट्राइबल, ट्राइबल फेस्टिवल जो दुनिया देश के डिफरेंट डिफरेंट कोनों में मनाया जाता है। तो इस साल जो ट्राइबल फेस्टिवल था वो कहाँ मनाया गया? इस साल जो ट्राइबल फेस्टिवल था वो न्यू दिल्ली, दिल्ली में मनाया गया। Major Dhyanchand national stadium new Delhi, ठीक है, फरवरी टेन टू फरवरी एटीन, ठीक है। आदि महोत्सव क्या है? नेशनल ट्राइबल फेस्टिवल कहाँ मनाया गया? New Delhi, major Dhyanchand stadium, दस फरवरी से लेके अठारह फरवरी के बीच में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, चलिए next, HIMS, helicopter emergency medical service, है ना, हिम्स। अब तो हेलीकॉप्टर इमरजेंसी मेडिकल सर्विसेज क्या होती है कि हेलीकॉप्टर को इस्तेमाल किया जाता है एज ए एंबुलेंस, ठीक है, जिसमें फर्स्ट एड वगैरह रखा रहता है। तो इससे क्या होता है कि जब हेलीकॉप्टर को एज ए एंबुलेंस इस्तेमाल किया जाता है तो हॉस्पिटल तक जाने का जो टाइम है वो रिड्यूस हो जाता है, क्योंकि ट्रैफिक से राहत मिल जाती है, है ना। तो अभी तक इंडिया में ये फैसिलिटी अवेलेबल नहीं थी, बट इंडिया में अभी हाल ही में ये फैसिलिटी को शुरू किया गया है। तो कौन सा स्टेट है, स्टेट है जहाँ इंडिया का पहला हेलीकॉप्टर इमरजेंसी मेडिकल सर्विसेज शुरू की गई है, ठीक है, तो ये स्टेट है उत्तराखंड, याद रखेंगे उत्तराखंड इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से। उत्तराखंड में, उत्तराखंड में हेलीकॉप्टर इमरजेंसी मेडिकल सर्विस, ठीक है, अभी हाल ही में शुरू की गई है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, राम मंदिर का इनॉग्रेशन हुआ, उसके बाद प्राइम मिनिस्टर मोदी अभी एक देश की विजिट पे गए थे और वहाँ उन्होंने एक हिंदू टेम्पल का इनॉग्रेशन किया। तो अभी हाल ही में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर हिंदू टेम्पल का इनॉग्रेशन किया है, तो ये है अबू धाबी, अबू धाबी जो कि कहाँ है, यूएई। तो यूएई में बना है हिंदू टेम्पल, जिसका इनॉग्रेशन किया किसने, है ना, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, जीवन रक्षा पदक, ठीक है, जीवन रक्षा पदक एक्चुअली रिपब्लिक डे पे इसका डिक्लेरेशन होता है जीवन रक्षा पदक का, अ, क्योंकि अब पद्मश्री और भारत रत्न को डिस्कस किया जाता है इसलिए इसको डिस्कस नहीं किया जाता है, बट ये एक इंपॉर्टेंट पदक है, एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। और जीवन रक्षा पदक किसी ऐसे, अ, अ, पुलिस पर्सनल को या, अ, पैरामिलिट्री पर्सनल को दिया जाता है जिसने अपनी जान पर खेलकर दूसरे की जान बचाई हो। तो भी इस साल का जो जीवन रक्षा पदक है, है ना, वो एक आरपीएफ के कांस्टेबल को दिया गया, ठीक है, एक बच्चे की जान बचाने के लिए रेलवे ट्रैक पर गिर गया था और उन्होंने अपनी जान पे खेल के उसको बचाया, ट्रेन आ रही थी सामने से। तो कौन है आरपी, कौन आरपीएफ कांस्टेबल हैं जिनको इस साल का जीवन रक्षा पदक दिया गया है, तो उनका नाम है मिस्टर शशिकांत कुमार, शशिकांत कुमार, ठीक है, आरपीएसएफ के कांस्टेबल हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, याद रखेंगे इसको, ठीक है। चलो नेक्स्ट, ज्ञानपीठ अवार्ड, है ना, इसको इंग्लिश में जनानपीठ लिखा जाता है, बट ये हिंदी में इसको क्या पढ़ा जाता है, ज्ञानपीठ।
ज्ञानपीठ पुरस्कार, ठीक है, लिटरेचर के फील्ड में दिया जाने वाला सबसे बड़ा अवार्ड है, सबसे बड़ा साहित्यिक अवार्ड है ये इंडिया का। तो डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस में दिया जाता है। तो इस साल ये जो अवार्ड है दो लोगों को दिया गया है। ये अवार्ड दिया गया है गुलजार, ठीक है, जो एक सॉन्ग राइटर हैं, कवि हैं, किस भाषा के? उर्दू के, ठीक है। और इसके अलावा जगत गुरु राम भद्राचार्य, ठीक है, किस फील्ड में दिया गया है इनको? संस्कृत में दिया गया है। ढाई हजार से ज़्यादा श्लोकों की रचना इन्होंने की है जगत गुरु रामभद्राचार्य ने, ठीक है। तो इनको ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया है 2023 का, ठीक है, याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है दोनों अवार्ड, ऊपर जीवन रक्षा पदक वाला भी, ये वाला भी और ये वाला भी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, है ना, विशिष्ट सेवा मेडल, विशिष्ट सेवा मेडल, ठीक है। विशिष्ट सेवा मेडल अक्सर किसको दिया जाता था कि ये जो आर्मी ऑफिसर्स होते थे इनको विशिष्ट सेवा मेडल दिया जाता था, है ना। बट इस बार एक हवलदार को ये विशिष्ट सेवा मेडल दिया गया है क्योंकि उस हवलदार ने डेवलप किया है एक मल्टी पर्पज ऑक्टोकॉप्टर। ऑक्टोकॉप्टर क्या होता है? एक ड्रोन होता है, ठीक है, जिसकी बहुत सारी आर्म्स होती हैं और जिसको इस्तेमाल किया जाता है, है ना, एक स्थान से दूसरे स्थान तक क्या रसद पहुंचाने में, है ना, हथियार पहुंचाने में, तो इन्होंने सर्विलांस करने में, ठीक है। तो इन्होंने इस हेलीकॉप्टर को, ऑक्टोकॉप्टर को सॉरी, डेवलप किया है, तो उसके लिए इनको इस साल का विशिष्ट सेवा मेडल दिया गया है और इनका नाम है हवलदार बरिंदर सिंह, हवलदार, हवलदार बरिंदर सिंह। बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, याद रखेंगे इसको, हवलदार बहुत इंपॉर्टेंट अवार्ड इस, अ, मतलब 13 से लेकर 20 फरवरी के बीच में दिए गए हैं, ठीक है। इसमें विशिष्ट सेवा मेडल एक है, ठीक है। चलिए, अम, अभी हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने, है ना, वर्ल्ड वाटर अवार्ड, अ, डिस्ट्रीब्यूशन की, है ना, तो, अ, इसमें वाटर वॉरियर सिटी का एक अवार्ड दिया गया, वाटर वॉरियर सिटी का अवार्ड दिया गया। और इस, ये अवार्ड किसको दिया गया है? नोएडा को दिया गया है, ठीक है। नोएडा, नोएडा को क्यों दिया गया है? क्योंकि नोएडा में जो, अ, वाटर लेवल है ना वो काफ़ी नीचे है। ऐसे में भी नोएडा ने जिस तरह रेन वाटर हार्वेस्टिंग के थ्रू, अ, वाटर मैनेजमेंट सिस्टम के थ्रू जो वाटर अपनी जो वाटर नीड्स हैं, पानी की जो आवश्यकता है उसको जिस तरह मैनेज किया है, है ना, उसको देखते हुए जो जल शक्ति मंत्रालय है हमारा, उसने नोएडा को वाटर वॉरियर सिटी का जो है टाइटल दिया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, इलेक्शंस आ रहे हैं, है ना, और पार्टियाँ अपनी तैयारियाँ कर रही हैं, इलेक्शन कमीशन अपनी तैयारियाँ कर रहा है, है ना। तो, अ, पार्टियाँ क्या करती हैं, बहुत सारे एक्टर्स को बुलाएँगी, एक्ट्रेसेस को बुलाएँगी अपना प्रचार करने के लिए, है ना, ताकि उनका वोटिंग परसेंटेज बढ़े। और इलेक्शन कमीशन भी बहुत सारे एक्टर एक्ट्रेस को या सेलिब्रिटीज़ को बुलाता है ताकि लोगों को मोटिवेट किया जा सके ज़्यादा से ज़्यादा कि वोट करें, है ना। तो अभी हाल ही में पंजाब का जो इलेक्शन कमीशन है उसने क्या करा है, एक इंडियन क्रिकेटर को अपना स्टेट आइकॉन डिक्लेयर किया है for Lok Sabha election, state icon for Lok Sabha election, ठीक है। यंग क्रिकेटर हैं, क्या नाम है इनका, मिस्टर शुभमन, शुभमन गिल को, शुभमन गिल को, ठीक है, शुभमन गिल को बनाया गया है पंजाब का state icon for Lok Sabha poll. जो लोग पंजाब की तैयारी कर रहे हैं, पंजाब की किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज नेशनल लेवल के एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। चलिए, अभी हाल ही में आईसीआईसीआई बैंक ने अपॉइंट किया अपना एक non executive part time chairman, ठीक है। तो किसको अपॉइंट किया गया है आईसीआईसीआई बैंक का, है ना, non executive part time chairman, तो इनका नाम है प्रदीप कुमार सिन्हा, प्रदीप कुमार सिन्हा, प्रदीप कुमार सिन्हा को अपॉइंट किया गया non executive part time chairman of ICICI bank, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, आईसीजे, आईसीजे का मतलब क्या होता है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस। ये दुनिया का सुप्रीम कोर्ट होता है, जैसे भारत का एक सुप्रीम कोर्ट है, है ना, यूएसए का फेडरल कोर्ट है, ये पूरी दुनिया का एक सुप्रीम कोर्ट होता है, है ना, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज से जजेस को रखा जाता है और जजेस, है ना, दो कंट्रीज के बीच डिस्प्यूट को सुलझाते हैं, है ना, मामलों को सुनते हैं, जैसे उसी वे में जिस तरह सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करता है, ठीक है। तो अभी हाल ही में आईसीजे का नया प्रेसिडेंट, यानी कि जैसे चीफ जस्टिस की पोस्ट होती है सुप्रीम कोर्ट में, वैसे ही आईसीजे में कौन होता है, प्रेसिडेंट होता है, ठीक है। तो आईसीजे का नया प्रेसिडेंट किसको चुना गया, तो एक लेबनीज जज है, लेबनान कंट्री है, उसके जज हैं, इनका नाम है नवाफ सलाम। नवाफ सलाम को आईसीजे का नया प्रेसिडेंट चुना गया है, ठीक है। और ये एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेंगे, है ना। पूछ सकता है एग्जाम में कि हाल ही में किस लेबनीज जज को आईसीजे का नया प्रेसिडेंट चुना गया, तो आपका आंसर होगा नवाफ सलाम, ठीक है। चलिए, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स, है ना, खेलो इंडिया एक मुहिम है जिस जो शुरू की है हमारी भारत सरकार ने। इसका मेन टारगेट क्या है कि भारत में जो खेल भावना है उसको प्रोत्साहन देना और जो हमारे यंग टैलेंट है स्पोर्ट के फील्ड में उनको लेके आना। तो डिफरेंट डिफरेंट लेवल पे गेम कराए जाते हैं, Khelo India national games, Khelo India women's game, Khelo India university games, है ना। तो देश भर के कोने कोने में कराए जाते हैं। तो इस साल जो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम है, ठीक है, वो कहाँ पर कराए जा रहे हैं, तो वो कराए जा रहे हैं गुवाहाटी, यानी कि असम में।
असम में, ठीक है। आ, अभी हाल ही में जो आईपीएल है, आईपीएल की ग्रेटेस्ट टीम बनाई गई, यानी कि शुरू से लेकर अब तक की एक जो खिलाड़ी खेले उनकी एक टीम बनाई गई। उस टीम का ग्रेटेस्ट टीम का जो कैप्टन है वो किसको चुना गया? तो एम एस धोनी को चुना गया है, एम एस धोनी को चुना गया है, ठीक। अभी हाल ही में एक इंडियन क्रिकेटर हैं जिन्होंने 500 विकेट पूरे किए हैं अपने टेस्ट क्रिकेट में, और ऐसा करने वाले वो तीसरे बॉलर बन गए हैं अनिल कुंबले हरभजन सिंह के बाद। तो ये हैं रविचंद्रन अश्विन, रविचंद्रन अश्विन, ठीक है। चलो आ, अभी हाल ही में फीफा जो एक फुटबॉल की जो एसोसिएशन है, ऑर्गेनाइजेशन है, टॉप ऑर्गेनाइजेशन है, इसने रैंकिंग इशू करी है ना, दुनिया भर की जो फुटबॉल टीमें हैं उनकी। तो इंडिया की जो रैंक है वो बहुत नीचे चली गई है, पहले 101 थी है ना, अब घटकर 117 हो गई है, ठीक है। तो कौन सी रैंक है? 117वीं रैंक है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, चलो इंडिया की हैमर थ्रोअर है एक, आ, इंडिया की एक हैमर थ्रोअर है जिनको अभी हाल ही में क्या कर दिया गया, बैन कर दिया गया है ना, क्योंकि इन्होंने कुछ ऐसा कंज्यूम कर लिया जो आ, एक स्पोर्टमैन को नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो कौन, क्या नाम है इन हैमर थ्रोअर का जिनको अभी हाल ही में क्या कर दिया गया, बैन कर दिया गया ड्यू टू डोपिंग। तो इनका नाम है रचना कुमारी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, चेस ओलंपियाड, ठीक है। इस साल जो चेस ओलंपियाड है वो किस कंट्री में होने वाला है, है ना, क्योंकि अभी हमारे जो स्पोर्ट मिनिस्टर हैं अनुराग सिंह ठाकुर, उन्होंने चेस ओलंपियाड की जो टॉर्च है वो उस कंट्री को क्या कर दी है ना, हैंड ओवर कर दी। तो कौन से कंट्री को हैंड ओवर किया? बुडापेस्ट। बुडापेस्ट कहाँ है? हंगरी, हंगरी की कैपिटल है। तो यहीं पे होने वाला है forty fifth edition of chess olympiad, ठीक है। कहाँ होने वाला है? बुडापेस्ट, हंगरी में होने वाला है, ठीक है। चलिए गांधीनगर प्रीमियर लीग, ठीक है, अभी हाल ही में इसका इनॉग्रेशन हुआ। किसने किया इसका inauguration? Union home minister Amit Shah के द्वारा इसका इनॉग्रेशन किया गया, ठीक है। चलो अभी हाल ही में टेनिस प्लेयर्स की रैंकिंग आई है ना, और हमारे एक इंडियन प्लेयर्स ने है ना जो इस रैंकिंग में 98वीं पोजीशन अभी हासिल की है, 98 रैंकिंग हासिल की है, ठीक है। तो क्या नाम है इनका? सुनित, सुमित नांगल, ठीक है। तो सुमित नांगल को बने हैं है ना 98 प्लेयर है ना इन द वर्ल्ड. चलो इंडियन एयरफोर्स ने अभी हाल ही में कौन सी एक्सरसाइज कंडक्ट करी है? वायु शक्ति कंडक्ट करी है। कहाँ पे कंडक्ट करी है इस एक्सरसाइज को? इस एक्सरसाइज को कंडक्ट किया गया है पोखरण में, है ना, नियर जैसलमेर, राजस्थान, ठीक है। चलो next, summer air defence system, ठीक है, ये क्या है?
एक हाँ, इंडिया के द्वारा डेवलप किया गया एक एयर डिफेंस सिस्टम है, जिसको भी हाल ही में कहाँ टेस्ट किया गया था? राजस्थान के जैसलमेर में टेस्ट किया गया था ड्यूरिंग वायु शक्ति एक्सरसाइज। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, जो हमारे पहले सीडीएस थे जनरल बिपिन रावत, अभी हाल ही में उनकी जो स्टैच्यू है वो लगाई गई है एक जगह, क्या नाम, किस जगह लगाई गई है इस, ये स्टैच्यू? ठीक है, ये स्टैच्यू लगाई गई है देहरादून में। ठीक है, देहरादून में। ठीक है, चलो पीएम मोदी है ना, अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश विजिट किया और इन्होंने कल्कि धाम टेम्पल, ठीक है, कल्कि धाम टेम्पल की नींव आधारशिला रखी। कहाँ पर रखी है? संभल में रखी है। संभल में कल्कि धाम टेम्पल की उन्होंने नींव रखी है। चलो, हाँ, दुनिया का पहला वुडन सैटेलाइट है ना, लकड़ी का सैटेलाइट। अभी तक एल्यूमिनियम, आयरन वगैरह का इस्तेमाल होता है, बट अब ये दुनिया का पहला वुडन सैटेलाइट बनेगा। ठीक है, कौन इसे लॉन्च कर रहा है? नासा और जाक्सा मिलके कर रहे हैं। ठीक है, चलो, गूगल ने कुछ समय पहले अपना एक चैटबॉट किया था, लॉन्च किया था, जिसका नाम था बार्ड। अब इसको किस नाम से रीनेम कर दिया गया है? जेमिनी के नाम से रीनेम कर दिया गया है। ठीक है, चलो, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से। ठीक है, आया है और इसमें जो रैंकिंग है वो चेंज हो गई है, है ना। पहली पोजीशन पे कौन है? फर्स्ट पोजीशन पे है ना, फ्रांस आया है, फ्रांस की पहली पोजीशन है। ठीक है, इसके अलावा इंडिया की जो रैंकिंग थी, जो उम्मीद थी कि बढ़ेगी बट घट गई है, ये एट्टी फिफ्थ हो गई है। इंडिया की रैंकिंग एट्टी फिफ्थ हो गई इंडिया। ठीक है, चलो, तो ये आपका तेरह से लेके बीस फरवरी तक का CURRENT AFFAIRS है, है ना। तो चलिए इस सेशन में हम लोग इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए thank you, thank you so much and God bless you all.